नमस्कार, मैं हूं राखी जैन और सत्ता संग्राम में आपका स्वागत करती हूं राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी और मेरे वरिष्ठ सहयोगी संयोग जैन के साथ।
नमस्कार।
अनिल जी, Ajmer की तरफ चलते हैं, Ajmer की बात करते हैं। वहां का चुनाव भी थोड़ा सा रोचक ही रहा है क्योंकि रिजू झुंझुनवाला आए, उद्योगपति हैं, वहां वो चुनाव लड़ रहे हैं, उनके सामने भागीरथ चौधरी हैं। क्या चुनाव उतना उठ पाया जितनी उम्मीद थी?
इसमें कोई दो राय नहीं, रिजू झुंझुनवाला ने बहुत अच्छा चुनाव लड़ा, बहुत मेहनत की। ऐसा मानते थे इतना बड़ा उद्योगपति है और आएंगे तो ज़मीन पे पाँव भी रखेंगे नहीं रखेंगे, ऐसी चर्चाएं लोग करते थे।
जी।
एयर कंडीशन में रहने वाले लोग धूप में, लेकिन गर्मी में वो बिल्कुल चिलचिलाती धूप में खूब पैदल चले, गांव-गांव गए, खूब लोगों से उन्होंने अपने आप को कनेक्ट किया। और भागीरथ चौधरी शुरू में ये मान के बैठे थे चुनाव जीत गए, इनके नाम सुनने के बाद भी वो मान रहे थे कि जीत गए। तो वो मुझे तो किशनगढ़ के पत्रकार कहते कि जहाँ वो कि दो बार एम एल ए रहे, वहाँ उन्होंने पत्रकारों को बुला के एक बार अपनी बाइट भी नहीं दी कि मैं क्यों चुनाव लड़ रहा हूँ, मेरा उद्देश्य क्या है।
जी
तो, तो वो विज्ञप्ति नहीं आती थी उनकी दरअसल कि कहाँ घूम रहे हैं, कहाँ जाएंगे कल दौरे पे। तो वो उन्होंने चुनाव तो ऐसे लड़ा जैसे कि बिल्कुल जीते हुए हैं। किस्मत है, वो जीत भी सकते हैं वो निश्चित रूप से, क्योंकि bjp का बड़ा संगठन है Ajmer में, ये प्रत्याशी नए थे, पर इन्होंने बहुत अच्छा चुनाव लड़ा, फाइट में ले आए चुनाव को। ये अब अंदर मतदाता के मन में क्या है तो कोई भी नहीं जानता, लेकिन जो लोग इनके नाम की घोषणा पर ये शर्त लगाते थे कि इतने से हारेंगे, इतने लाख से, इतने लाख से, मैं दो दिन पहले और एक दिन पहले और आज भी Ajmer में जो सुनकर आया हूँ, उसमें बराबर ये बात आ रही फाइट में आ गई है, फाइट में आ गई है, फाइट में आ गई है, कंटेस्ट में आ गया।
कंटेस्ट में आ गए
तो एक तो वहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि bjp के अंदर कोई बहुत ज़्यादा लोकप्रियता नहीं प्रत्याशी की, भागीरथ चौधरी की, और बहुत लोग सहमत भी नहीं थे इनसे। अब ठीक है, संघ है, नेटवर्क है, एम एल ए भी इनके चार हैं, पुष्कर से एम एल ए इनका है, नसीराबाद से एम एल ए इनका, Ajmer शहर की दोनों सीटें हैं। लेकिन जो दो निर्दलीय विधायक आ रहे हैं, दूदू के बाबूलाल नागर और सुरेश टाक किशनगढ़ के, वो दोनों congress के साथ हैं।
किशनगढ़ से
दो विधायक ऑलरेडी congress के हैं, रघु शर्मा केकड़ी से और राकेश पारीक मसूदा से।
मसूद
मेरा अनुमान है मसूदा और केकड़ी congress की तरफ झुकी हुई सीटें हैं।
जी। राहुल गांधी की जब रैली हुई अभी मसूदा के अंदर, हाँ, तो मसूदा विधानसभा क्षेत्र के अंदर ही थी, तो काफी लोगों का झुकाव था और काफी अच्छी मेहनत कर रखी थी वहां पर
बांदनवाड़ा, हाँ बांदनवाड़ा में तो मसूदा और केकड़ी दो विधानसभा क्षेत्र में तो congress की तरफ झुकाव मुझे स्पष्ट दिखाई दिखा। Ajmer शहर में चूंकि दोनों सीटें लंबे समय से bjp के पास है, वहां पर टग ऑफ वार हो जाए और टक्कर ले पाए रिजू, इसी पर परिणाम निर्भर करेगा, क्योंकि पुष्कर, नसीराबाद, किशनगढ़, दूदू में मिक्स परिणाम रहने वाला है।
जी।
दूदू में हो सकता है बाबूलाल नागर की पकड़ अच्छी है, वो congress का साथ दे रहे हैं निर्दलीय विधायक, इसलिए हो सकता है दूदू में भी congress का अपर हैंड रहे।
जी।
देखने वाली बात ये होगी मेरे लिए तो, क्या किशनगढ़ में जहां से दो बार विधायक रहे हैं भागीरथ चौधरी, bjp के प्रत्याशी, क्या किशनगढ़ में वो बढ़त ला पाते हैं और ऐसी एग्रेसिव बढ़त ला पाते हैं क्या? ये प्रश्नवाचक चिन्ह होगा, क्योंकि मंडी अलग तरह से व्यवहार कर रही है, आसपास के इलाके के अन्य समाज के लोग अलग तरह से व्यवहार कर रहे हैं, और खुद पिछले विधानसभा चुनाव में हारे हुए लोग bjp के, congress के, उनका व्यवहार भी अलग तरह से है। तो चूंकि निर्दलीय वहां से एम एल ए सुरेश टांक, और वो अदर देन जाट वोटों के ध्रुवीकरण के कारण जीते थे, तो क्या अब वो ध्रुवीकरण को बरकरार रख पाएंगे इसमें, जब भागीरथ चौधरी जाट समुदाय के ही प्रत्याशी हैं? ये प्रश्न भी, इसका जवाब भी मतदान के नतीजे आने पर ही पता लगेगा। लेकिन किशनगढ़ में बढ़त बनाना भी, बनाए रखना भी भागीरथ चौधरी के लिए है एक चुनौती। मैं इससे पूरा इत्तेफाक रखता हूँ।
जी,
सर, रिजू झुनझुनवाला के लिए मतलब ये बात एक कॉमन सी हो चुकी है कि सचिन पायलट उनके लिए टिकट लेकर के आए हैं और सचिन पायलट यहाँ से पुराने सांसद भी रहे हैं। रघु शर्मा हालांकि अभी केकड़ी से एम एल ए बन गए हैं पर अभी बाई election में जीते, तो उनका रोल किस तरीके से लगता है आपको?
उपचुनाव में जीते थे वो। जी
लगता है सचिन पायलट क्या उस एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं चुनाव के अंदर, जो एक सोचा जा रहा है कि उनका कैंडिडेट है?
एक दिन चार पांच सभाएं करके आए हैं वो वहाँ पर, बाकी शायद वो चूंकि पूरे प्रदेश का काम देख रहे हैं इसलिए नहीं जा पा रहे होंगे। उनकी पूरी टीम लगी हुई है रिजू के साथ, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी।
पर जो गुजर मतदाता है, जो सचिन पायलट वहां से एम पी रह चुके हैं पहले, उसके बीच जाकर किरोड़ी सिंह बैंसला ने bjp के लिए सेंध लगाने की कोशिश की है।
जी।
अब वो कितने सफल हो पाए हैं या सचिन पायलट का मैसेज क्या है, ये चुनाव के जब नतीजे आएंगे, काउंटिंग होगी तो पता लगेगा। इसलिए आज कुछ नहीं कहा जा सकता कि वहाँ का एक सवा लाख गुजर मतदाता किस तरफ जा रहा है। वहाँ माली मतदाता भी एक सवा लाख है, तो वो भी Ashok Gaholt का कोई इशारा है नहीं है, कितना इशारा है, या Ashok Gaholt के इशारे को मानते हैं नहीं मानते हैं, ये बात भी तभी सामने होगी।
जी,
माली और गुजर बराबर है, ढाई लाख के आसपास जाट हैं, इतने ही दो लाख के आसपास ब्राह्मण हैं, दो ढाई लाख ही बनी है वैश्य वर्ग के हैं।
वैश्य सिंधी समाज का भी बहुत बड़ा
सिंधी समाज के सत्तर अस्सी हजार वोट हैं, मुस्लिम वहाँ पे पौने दो लाख हैं और तीन लाख के आसपास वहाँ पर एस सी के वोट हैं, शेड्यूल कास्ट के। तो मिक्स्ड कल्चर का है, पच्चीस हजार ईसाई वोट भी है वहाँ पे Ajmer में।
जी, बहुत इंपॉर्टेंट।
हाँ, तो वो वो मिक्स्ड कल्चर का इलाका है ये, इसमें जातिवाद इतना ज़्यादा प्रिवेल नहीं करता। इंडिविजुअल प्रत्याशी को भी देख सकते हैं या फिर modi की हवा भी है तो उसको भी देख सकते हैं।
जी
इंडिविजुअल प्रत्याशी की मेहनत और काबिलियत और वो एक सॉफ्ट चेहरा है, नौजवान है, तो हो सकता है नौजवानों को उन्होंने अट्रैक्ट कर पाए हों, ये भी देखने वाली बात होगी।
अब मानवेंद्र सिंह की बात करें तो Badmer से
हम मानवेंद्र सिंह के सामने कैलाश
चौधरी,
चौधरी
चौधरी बायतू के पहले एम एल ए रहे हुए, वो चुनाव लड़ रहे हैं।
जी
और वहाँ पर तो चुनाव में बिल्कुल जाट एक तरफ हैं और राजपूत एक तरफ हैं। कर्नल सोनाराम कोई डेंट कर पाएंगे bjp को मुझे लगता नहीं, लेकिन हो सकता है कर भी दें या ना भी कर पाएँ, मुश्किल लगता है मुझे।
जी
क्योंकि उनका भी पहले चल रहा था कि वापस congress में आ रहे हैं, फिर नहीं आ रहे हैं, लास्ट में उन्होंने फिर खुद ही उन्होंने शायद डिनाई कर
हाँ हाँ, पर आए नहीं वो, congress में लिए नहीं गए,
बहुत कोशिशें करी उन्होंने congress में आने
दिया जी,
लिए नहीं गए।
के लिए, पर congress ने उनका हाथ नहीं थामा।
लेकिन हाँ जी
देखिए वहाँ क्या है कि congress की मजबूरी है, वहाँ उसको मेघवाल वोट एस सी का, वहाँ उसको राजपूत वोट और वहाँ मुस्लिम वोट, ये तीन वोट अगर एक साथ मिल जाते हैं और थोड़ा बहुत वैश्य समुदाय का वोट बढ़ता है, जैन काफ़ी है वहाँ पे Badmer में,
मे मेवाराम जैन लगातार जीतते आ रहे हैं Badmer से, Badmer से लगातार जीतते आ रहे हैं
एम एल ए भी है वहाँ से, और इससे पहले वृद्धिचंद जैन एम पी भी रह चुके हैं वहाँ से, तो इसलिए वो अमृत नाटा भी एम पी रह चुके हैं जैन वहाँ से, तो वो एक मिक्स वहाँ भी थोड़ी सी मुस्लिम और मेघवाल, राजपूत और जाट के अलावा बाकी जो है वो तो मिक्स कल्चर के लोग हैं, तो वहाँ पर भी ऐसा लगता है congress अच्छी स्थिति में है।
जी। पोखरण का सर, पोखरण जो कि डोमिनेट करते हैं गाजी फ़कीर और उनके जो बेटे हैं, आ, वो आप पोखरण तो जैसल जैसलमेर से निकल करके जोधपुर की लोकसभा सीट के अंदर आ गया, तो निश्चित तौर पर सिंधी मुसलमानों का बहुत बड़ा वहाँ पर बोलबाला है और गाजी फ़कीर का फतवा जारी होता है बाकायदा आज भी वहाँ की कॉन्स्टिट्यूंसीज में। तो निश्चित तौर पर मानवेंद्र सिंह के लिए एक अच्छा चुनाव है ये। और कैलाश चौधरी क्योंकि अभी रिसेंटली हारे भी हैं, और मैं आपको थोड़ा सा याद दिलाना चाहूँगा महेंद्र चौधरी जो कि I P S officer थे, उनको भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था कि आपको टिकट देंगे और उनको वी आर एस दिलवाया, और वी आर एस दिलवाने के बाद में लड़वाने की बात की, लास्ट मोमेंट तक उनका नाम फंसा रहा, तो उनको टिकट का नाम टिकट नहीं मिल पाया। तो सर इसका क्या आप सोचते हैं कि
देखिए वो तो कोई पॉलिटिकल आदमी नहीं है ना, इसलिए कोई डैमेज करने जाएंगे नहीं।
हाँ,
वो जो आदमी पॉलिटिकल आदमी नहीं होता ना, वो फिर विंडिक्टिव नहीं होता।
और वो ऑफिसर में भी बहुत नफीस आदमी रहे क्योंकि हाँ
हाँ वो सब अलग बात है, व्यक्ति से हम उनकी दस तारीफ कर लें, लेकिन जब टिकट नहीं मिला तो नहीं मिला।
नहीं मिला
He is not under consideration before public, before voter, तो इसलिए कोई बात ही नहीं है।
जी
और वो ऐसे पॉलिटिशियन नहीं है कि पॉलिटिशियन होते ट्रेडिशनल जाके वहाँ वोट काटते कुछ करते, वो तो ठीक है घर बैठ जाएंगे और दो पाँच दस उनके दोस्त होंगे, उनको कहेंगे नहीं कहेंगे अलग बात है, लेकिन कोई बहुत कोई सपोर्टेज करेंगे ऐसा नहीं लगता मुझे। आ, वहाँ जो अगर कोई डेंट कर सकता है कैलाश चौधरी को तो सोनाराम ही कर सकते हैं। और हरीश चौधरी जो मिनिस्टर हैं congress की सरकार में, रेवेन्यू मिनिस्टर हैं, क्या वो जाटों को कन्वर्ट कर पाएंगे congress की तरफ?
जी, रेवेन्यू मिनिस्टर
जी
सामने जाट प्रत्याशी bjp का, तब ये हरीश चौधरी के लिए भी चुनौती है कि उनके अपने विधानसभा क्षेत्र में क्या नतीजा लाते हैं वो।
जी। चलिए Bhilwara की तरफ चले तो वहां के चुनाव को किस तरह देखते हैं?
हाँ, ये Bhilwara बड़ा इंटरेस्टिंग बात है।
जी
वहाँ के जो सांसद हैं अभी वही चुनाव लड़ रहे हैं वापस, तीसरी बार सांसद बनेंगे अगर बने तो। आज तक Bhilwara में तीसरी बार कोई नहीं बना,
जी,
जी
दो बार ही सांसद बने ज़्यादातर। लेकिन bjp का गढ़ है Bhilwara और महेश्वरी समाज के लोग भी बहुत हैं, ये महेश्वरी हैं। पर सामने रामपाल शर्मा यू I T chairman रहे हुए Bhilwara में, इस वक्त congress से जिलाध्यक्ष हैं। उन्होंने काम बहुत किया, यू I T chairman रहते विकास का काम बहुत किया, लोगों के मकान भी तोड़े, दुकानें भी तोड़ी, चौड़ी चौड़ी सड़कें बना दी, मुआवजे हाथ के हाथ दिए और बहुत ही फास्ट किस्म के व्यक्ति मैं जैसा जानता हूँ, तुरंत फैसला लेते हैं, तुरंत एग्जीक्यूट करते हैं और साफ गोई में विश्वास करते हैं। और उन्होंने शायद रामलाल जाट के साथ जो एम एल ए अभी मांडल से अपनी खाई भी पाट ली है, ऐसा मुझे लगता है।
जी जी बिल्कुल सही फरमाया।
तो अगर हाँ, तो सी पी जोशी क्योंकि यार पहले सांसद रह चुके हैं, मुझे पता लगा है कि ब्राह्मण समाज में वहां एकता बहुत जबरदस्त हो गई है।
सी पी जोशी ने बहुत अहम रोल निभाया है इसके अंदर।
अगर ब्राह्मण पोलराइज हो गए तो वहां से दो एम एल ए bjp के ब्राह्मण है इस वक्त, एक एम एल ए congress का ब्राह्मण है। मैंने पहले भी इस कार्यक्रम में कहा है कि विधानसभा चुनाव में उन्होंने कहा है कि सहाड़ा में तो हम ब्राह्मण congress के हैं और मांडलगढ़ में और Bhilwara में हम bjp के हैं। अभी ये नारा चल पड़ा है कि हमारी न भाजपा न congress, हम तो ब्राह्मण सब ब्राह्मण हैं। और वो बाकायदा एक शपथ ले रहे हैं, सारे सोलह ही गोत्र के ब्राह्मण अध्यक्ष महामंत्री इकट्ठे हुए, महिला मंडल के अध्यक्ष इकट्ठी हुई आज के महीने भर पहले, सबने शपथ ली और बहुत पोलराइज कर दिया वोटों को। ब्राह्मण वहां पे प्रो bjp वोटर है, हंड्रेड परसेंट नहीं तो अस्सी परसेंट समझ लो। अगर रामपाल शर्मा उस चुनाव को ऑर्गेनाइज कर पाए तो वो भी कड़ी टक्कर दे पाएंगे, क्योंकि सुभाष बहेड़िया ऐसे व्यक्ति हैं जो शायद खड़े होकर जनता के बीच अगर जनता सवाल करे कटघरे में खड़े करके कि आप दो बार सांसद रहे, एक बार विधायक भी रहे, आप कोई काम बताइए कि आपने जनता के लिए काम किया, तो सरकारों के किए हुए काम भले गिना दें, वो उनके खाते में कोई काम वो गिना पाए मुझे नहीं लगता।
वो हार्डकोर पॉलिटिकल आदमी नहीं है सर, मतलब हाँ
वो बिल्कुल चप्पल पहन के या सैंडल पहन के स्कूटर पर घूमते हैं, सादगी सादगी, हाँ <clears throat> pant शर्ट सफेद बिल्कुल।
तो कई बार लोगों को ये चीज़ भी बहुत पसंद आती है कि एक अपना सा व्यक्ति लगता है। जी
तो वो पर वो उनसे कोई काम कराने जाए और करा ले तो बहुत बड़ी बात होगी। मैं तो बहुत मतलब इतने लोगों से Bhilwara मिला हूँ, किसी ने को कहते नहीं सुना कि कभी उसने सुभाष बहेड़िया कोई काम बताया और करा लिया। और सुभाष बहेड़िया बिल्कुल बिजनेस में लगे रहते हैं अपने पाँच साल, क्योंकि वो आर एस एस की खिदमतगार हैं, खादी में आर एस एस के वो संघ कार्यालय में बाकायदा हाजिरी देते हैं।
जी
उनकी यहाँ से लेकर नागपुर तक अच्छी पैठ है, अच्छी सेवा सुसेवा है, उस वजह से पूरा संघ उनके लिए काम करता है। संघ में टिकट भी उनको लेने नहीं जाना पड़ता, ऐसा लोग कहते हैं Bhilwara में, स्वतः ही उनका टिकट चल के आता है। तो जब ऊपर से चल के टिकट आता है और वो सादगी से रहते हैं और स्कूटर पे घूमते रहते हैं लोगों के साथ, कहीं ऐसा दिखाते नहीं मैं सांसद हूँ, और कोई काम लेके आता तो मारी कौन सुने यार, वणी के न के तू चले जा, मारो नाम ले लीजिए, बात करा दीजिए, और वो बात करे तो करा दीजिए, ऐसी बात करे थाने वाले के लोग काम लेके आते हैं तब तो वो मतलब वो ठीक है, कोई modi की लहर हो या modi modi करने वाले लोग हैं या संघ है, उसका नेटवर्क है, बूथ है, अलग बात है, लेकिन पॉलिटिकल पर्सन के रूप में मैं व्यक्तिगत राय जाहिर कर रहा हूँ, नहीं करनी चाहिए चुनाव के वक्त, लेकिन पॉलिटिकल पर्सन के रूप में मैं रामपाल शर्मा को ज़्यादा वजन देता हूँ सुभाष बहेड़िया के मुकाबले।
जी
सुभाष बहेड़िया अगर संघ में ना हो या संघ उनके पीछे ना हो तो शायद उनके लिए पार्षद का चुनाव जीतना भी मुश्किल पड़े। और रामपाल शर्मा वो व्यक्ति हैं जो जीवट वाले भी हैं, मैनिपुलेशन भी जानते हैं, मैं लोगों को संगठित करना भी जानते हैं और टक्कर देना भी जानते हैं, टक्कर लेना भी जानते हैं। और वो कोषाध्यक्ष भी शायद रहे हैं यहाँ आर सी ए के, राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन के, बिल्कुल राइट हैंड है।
बहुत सी सी पी जोशी के ग्रुप के आदमी हैं और सी पी जोशी के जब वो चुनाव लड़ते थे सी पी जोशी लोकसभा का, उस वक्त कंधे से कंधा मिला के उनके साथ खड़ा रहते थे, फंड मैनेजमेंट का काम करते थे और पॉलिटिकल आदमी congress के और बहुत पुराने। सर जैसे आपने बिल्कुल सही फरमाया, आज मेरे ख्याल है अगर मैं गलत नहीं तो Bhilwara एक ऐसी लोकसभा सीट है जहां पर संघ सबसे ज्यादा मजबूत इसी विधानसभा सीट लोकसभा सीट के ऊपर है।
बिल्कुल लोकसभा सीट पे
जी
तो जिससे सर ने कहा सुबह, हाँ यहाँ और Kota, तो संघ बहुत एक्टिव है यहाँ पर और लोगों में काफी बड़ी पैठ है यहाँ पर संघ की।
यहाँ और Kota, यहाँ और Kota. एक मैं कहना चाहता हूँ, ओम नारायण वाल जो निर्दलीय चुनाव लड़े थे Bhilwara से, congress के बागी, जिनको पैंतालीस हजार वोट मिले थे, उनको congress ने ले लिया अपने साथ और वो एक्टिवली काम कर रहे हैं, तो इसलिए वो एक एडिशन हो गया congress को।
जी जी
और भी कई रूटों को बनाया गया है। अब वो सब मन के अगर काम कर लें, congress में ये होता है कि रूट के मान भी जाएं तो भी वो काम कर लें, सड़क पर आ जाएं, बूथ पर खड़े हो जाएं, ये भी उसी दिन पता लगता है जिस दिन वोट गिरते हैं। उससे पहले अंदाजा लगाना मुश्किल है कि congress के लोग मैदान में उतरेंगे कि नहीं उतरेंगे,
जी
सबसे महत्वपूर्ण बात सबसे महत्वपूर्ण बात है
काम करेंगे कि नहीं करेंगे। bjp के लिए सब स्पष्ट है, संघ के लोग हैं, मतलब पन्ना प्रमुख हो, चाहे वो बूथ प्रमुख हो, चाहे जो कमेटी हो, सब सब लगे रहते हैं,
चाहे जो प्रांत प्रचारक तक हैं वो अपने अपने जिम्मेदारी के हिसाब से सब काम करते हैं।
चलिए जी, समय कम है सत्ता संग्राम में, आज के लिए बस इतना ही।
उन्हें कहने की जरूरत नहीं पड़ती।